हेलो दोस्तों, मैं विजय भारद्वाज आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग देखने वाले हैं दिल्ली सल्तनत के इतिहास से बनने वाले क्वेश्चन के बारे में, जिसमें हम गुलाम वंश से जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं आने वाले एग्जाम्स में उन सभी के बारे में डिटेल से देखेंगे। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, गजनी वंश का वह कौन शासक था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण कर सुल्तान कहलाने वाला प्रथम शासक बना? ठीक, इसमें आपको चार ऑप्शन दिया गया है। एक है सुबुक्तगिन, दूसरा है महमूद गजनवी, तीसरा है मोहम्मद गौरी और चौथा है अल्पतगिन। अगर हम बात करें गजनी वंश की तो गजनी वंश के इसमें तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। सबसे पहला है सुबुक्तगिन और फिर है अल्पतगिन और एक अन्य है महमूद गजनवी, है ना। ये तीनों के तीनों गजनी वंश के थे। तो गजनी वंश का जो संस्थापक था वह था अल्पतगिन और अल्पतगिन ने ही 933 ईस्वी से लेकर नौ ईस्वी तक गजनी वंश पर शासन किया था। इसी अल्पतगिन का दामाद एवं गुलाम था जिसका नाम था सुबुक्तगिन। सुबुक्तगिन का जो समय था 977 ईस्वी से लेके और ये 999 ईस्वी तक गजनी वंश पर शासन किया था। इसी का सुबुक्तगिन का पुत्र था, बड़ा पुत्र जिसका नाम था महमूद गजनवी। इसका जो समय था 999 ईस्वी से लेकर 1030 ईस्वी तक का था, 1030 ईस्वी तक का था। तो ये तीनों शासक गजनी वंश के हैं, जबकि मोहम्मद गौरी गौर वंश का है। ठीक, तो इसमें क्वेश्चन है, गजनी का वह कौन सा प्रथम शासक था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण कर सुल्तान कहने वाला प्रथम शासक बना? उसमें अल्पतगिन नहीं था, ऑप्शन नंबर डी क्या है, गलत है। मोहम्मद गौरी है ही नहीं तो इसकी चर्चा क्या करना। उसके बाद है सुबुक्तगिन, सुबुक्तगिन भी नहीं था। इसका आंसर होगा महमूद गजनवी। इसी ने ही सबसे पहले सुल्तान की पदवी धारण की थी बगदाद के खलीफाओं के द्वारा। तो ये ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सही होगा। ठीक दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, महमूद गजनवी के सभी आक्रमणों 1000 ईस्वी से 1000 इसमें 26 दिया है, यह होगा 1027 ईस्वी के बीच में सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? पहला है मुल्तान भटिंडा पर आक्रमण 1004 ईस्वी में, नारायणपुर पर आक्रमण 1002 ईस्वी में, तीसरा है सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण 1025-26 ईस्वी में, चौथा कलिंजर पर आक्रमण 1019 और 23 ईस्वी में। ठीक, तो विद्वानों में मतभेद है कि कितनी बार महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण किया था। हेनरी इलियट एक इतिहासकार हैं, हेनरी इलियट, इन्होंने बताया कि 1000 ईस्वी से लेकर 1027 ईस्वी के मध्य महमूद गजनवी ने भारत पर कुल 17 बार आक्रमण किया था और इसका सबसे पहला जो आक्रमण हुआ था वह 1000 ईस्वी में हुआ था और ये जो आक्रमण हुआ था वो गजनी के आसपास ही हुआ था। और इसका जो दूसरा आक्रमण था यानी कि सेकंड आक्रमण था, यह हुआ था 1001 ईस्वी में। जो भारत के शासक था उस समय अफगानिस्तान पाकिस्तान का शासक जिसका नाम था जयपाल, जयपाल पर हुआ था। जयपाल की राजधानी उस समय थी बहिंद या उद्भानपुर, बहिंद या उद्भानपुर, इस पर आक्रमण हुआ था, दूसरा आक्रमण हुआ था। और सबसे प्रमुख जो इसमें आक्रमण है सत्रह बार आक्रमण में इसमें सबसे प्रमुख आक्रमण था सोलहवां आक्रमण। सोलहवां आक्रमण महमूद गजनवी ने किया था 1025 से 26 ईस्वी के मध्य सोमनाथ मंदिर पर। सोमनाथ मंदिर कहाँ? तो गुजरात के कठियावाड़ प्रायद्वीप पर, गुजरात, गुजरात के कठियावाड़ प्रायद्वीप पर। कौन सा प्रायद्वीप है? कठियावाड़ प्रायद्वीप। उस समय गुजरात की कठियावाड़ प्रायद्वीप की राजधानी थी अनहिलवाड़ा, नाम है अनहिलवाड़ा। और अनहिलवाड़ा का शासक था मूलराज प्रथम। कौन था? मूलराज प्रथम। इसी को कहते हैं भीमदेव प्रथम, भीमदेव प्रथम। तो इसी भीमदेव प्रथम के समय सोमनाथ मंदिर पर मोहम्मद गजनवी का सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण हुआ था। जो सोमनाथ मंदिर भगवान शिव का था, उसने मंदिर को तोड़ा, वहां के लोगों को लूटा भी। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सोमनाथ मंदिर पर जो हुआ था 1025 से 26 ईस्वी के मध्य। और सबसे अंतिम आक्रमण जो हुआ था सत्रहवां, ये हुआ था 1027 ईस्वी में सिंध और मुल्तान के, सिंध और कच्छ, कहाँ पर? तो सिंध और कच्छ, सिंध और कच्छ के जाटों पर, जाटों खोखरों जनजातियों पर हुआ था। और यही 1027 में जो आक्रमण हुआ था मोहम्मद गजनवी का, यह अंतिम आक्रमण था। इसके बाद मोहम्मद गजनवी की मृत्यु 1030 ईस्वी में हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का मुख्य उद्देश्य क्या था? ठीक, इस्लाम का प्रचार करना। दूसरा ऑप्शन है गजनी साम्राज्य का विस्तार करना। तीसरा ऑप्शन है मूर्तियों को तोड़ना एवं लूटना। दोस्तों वो फिलहाल आता तो था केवल लूटपाट के उद्देश्य से, उसका कतई नहीं उद्देश्य था अपने साम्राज्य का विस्तार करना। वह भारत में केवल आक्रमण करता था लूटपाट के लिए, लूटपाट के लिए करता था। उसी लूटपाट में वह मंदिरों को भी तोड़ता था और मूर्तियों को भी तोड़ता था, है ना। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी सही होना चाहिए, लेकिन इसमें एक ऑप्शन अन्य है, मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना। ये आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो डी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। मूर्तियों को तोड़ना और मंदिरों को लूटना यह उसका केवल उद्देश्य नहीं होता था कि हम केवल मूर्तियों को तोड़ेंगे और मंदिरों को लूटेंगे। वह आता था लूटपाट के लिए और उसी लूटपाट में वह मंदिरों को लूटता भी था और मूर्तियों को भी तोड़ता था। इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी डी सही हो जाएगा, मध्य एशिया में बड़े साम्राज्य की स्थापना करने के लिए धन प्राप्त करना। ठीक, अगला क्वेश्चन है, महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण के समय भारत में आए विद्वानों अलबरूनी ने किस महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की थी? ठीक, तो अलबरूनी महमूद गजनवी के समय में भारत में आया था और उसने किताब उल हिंद, एक पुस्तक है जिसका नाम है किताब उल हिंद, पुस्तक का क्या नाम दिया है? ऑप्शन नंबर बी सही है, किताब उल हिंद। और एक अन्य पुस्तक है जिसका नाम है तारीख ए हिंद, तारीख ए हिंद। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी। इसमें ऑप्शन दिया है पहला ए उर्दू, फारसी, Hindi, अरबी। इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा फारसी भाषा थी। अगला क्वेश्चन है, आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है फिरोज शाह तुगलक, दूसरा है मुहम्मद बिन तुगलक, तीसरा है अलाउद्दीन खिलजी, चौथा है सिकंदर लोदी। ठीक, तो आगरा नगर की स्थापना किया था सिकंदर लोदी ने, समय था 1504 ईस्वी। 1504 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा नगर की स्थापना किया, कह सकते हैं आगरा शहर की स्थापना की 1504 ईस्वी में। और 1506 ईस्वी में इसने आगरा को अपनी राजधानी बनाई, आगरा को राजधानी बनाई। किसने बनाया था? तो सिकंदर लोदी ने आगरा नगर की स्थापना की थी और इसी ने ही अपनी राजधानी बनाया था। इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह दिल्ली का सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु पोलो या चौगान खेलते हुए हुआ था? इसमें सबसे पहला ऑप्शन दिया है कुतुबुद्दीन ऐबक, बी है अलाउद्दीन खिलजी, सी है फिरोज शाह तुगलक और डी है गयासुद्दीन तुगलक। ठीक, तो अगर हम ऐबक के समय के बारे में बात करें तो इसका समय था 1206 ईस्वी से लेके 1210 ईस्वी तक, और इसकी जो मृत्यु हुई थी 1210 ईस्वी में। ये घोड़े का एक खेल होता है जिसको कहते हैं पोलो, पोलो खेल होता है घोड़े से संबंधित, इसी को चौगान कहा जाता है। ठीक, तो इसकी मृत्यु हुई थी पोलो या चौगान खेलते वक्त। और अगर हम बात करें अलाउद्दीन खिलजी की तो इसका समय था बारह सौ छियानवे ईस्वी से लेकर 1316 ईस्वी तक अलाउद्दीन खिलजी का समय था। और अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु 1316 ईस्वी में हुआ था। एक रोग जिसको कहा जाता है जलोदर, रोग का नाम था जलोदर, जलोदर रोग के कारण हुआ था। फिरोज शाह तुगलक के समय की अगर हम बात करें तो फिरोज शाह तुगलक का समय था तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी तक का, तेरह सौ इक्यावन ईस्वी से लेके तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी तक का समय था फिरोज शाह तुगलक का। और फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी में वृद्धावस्था के द्वारा हुआ था, तो इसके लिए कोई कारण नहीं था, है ना। अगले ऑप्शन है गयासुद्दीन तुगलक। तो गयासुद्दीन तुगलक का जो समय था वह था तेरह सौ बीस ईस्वी से लेके तेरह सौ पच्चीस ईस्वी तक। और तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में अफगानपुर, जगह का नाम क्या है? अफगानपुर। अफगानपुर में लकड़ी का मकान गिरने से, अफगानपुर में लकड़ी, अफगानपुर में लकड़ी का मकान, मकान गिरने से मृत्यु हुई थी गयासुद्दीन तुगलक तक। चूंकि जो मकान बना हुआ था वह लकड़ी का था और लकड़ी का मकान गिरा, उसी में गयासुद्दीन तुगलक था, उसकी मृत्यु हो गई। इसमें क्वेश्चन फिर से देख लीजिए, निम्नलिखित में से वह दिल्ली सल्तनत का सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु चौगान या पोलो खेलते हुए हुई थी? तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा सही कुतुबुद्दीन ऐबक। इसका मतलब इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? इसमें ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक, दूसरा है अलाउद्दीन खिलजी, तीसरा है इल्तुतमिश और चौथा है मोहम्मद आदिल शाह, मोहम्मद आदिल शाह। ठीक, तो कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में हम बात करें, इसका समय था बारह सौ छह ईस्वी से बारह सौ दस ईस्वी, आपको भी बताया गया। और इसने तीन काम किया था, बहुत बड़े बड़े तमाम काम किया था। उसी में सबसे पहला था कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण हुआ था दिल्ली में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। और यह भारत में तुर्कों द्वारा, भारत में तुर्कों द्वारा निर्मित प्रथम मस्जिद है। और कौन-कौन काम करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक? तो इसी ने ही ढाई दिन का झोपड़ा, कितना? तो ढाई दिन का झोपड़े का निर्माण करवाया था। ढाई दिन का झोपड़े का निर्माण किसने करवाया है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। और ये जो जगह है वह अजमेर, अजमेर कहाँ पड़ता है? अजमेर पड़ता है राजस्थान में। अन्य क्या काम करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने? तो इसने काम करवाया था कुतुब मीनार के निर्माण का। कुतुब मीनार, कुतुब मीनार का निर्माण कार्य प्रारंभ करवाया था, निर्माण कार्य प्रारंभ करवाया था। किसने करवाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। लेकिन एक मंजिला का काम पूर्ण हो चुका था, दूसरा मंजिला बन रहा था, लेकिन उसी बीच मृत्यु हो गई कुतुबुद्दीन ऐबक की। ठीक, सेकंड थर्ड और फोर्थ मंजिला का निर्माण करवाया था इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश ने करवाया था। और फिरोज शाह तुगलक ने पांचवें, पांचवें मंजिला का निर्माण करवाया था, पांचवें मंजिला का निर्माण करवाया था फिरोज शाह तुगलक ने कुतुब मीनार का। ठीक, तो इसमें पूछा है कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, करवाया था किसने, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। अच्छा, इल्तुतमिश ने क्या काम करवाया था? इल्तुतमिश भी इसमें दिया गया है। इल्तुतमिश ने सुल्तानगढ़ी का मकबरा बनवाया था, सुल्तान गढ़ी, गढ़ी का मकबरा, मकबरा बनवाया था और यह भारत में निर्मित प्रथम मकबरा था। भारत में निर्मित प्रथम मकबरा कौन था? तो हम कहेंगे सुल्तानगढ़ी का मकबरा भारत में निर्मित प्रथम मकबरा था। और इल्तुतमिश ने अन्य जो काम करवाया था, अतारकिन के दरवाजे का निर्माण भी करवाया था इल्तुतमिश ने। और यह है कहाँ? तो यह है नागौर। नागौर कहाँ पड़ रहा है? तो ये पड़ता है राजस्थान में। ठीक, तो ये कुछ कार्य हो गए कुतुबुद्दीन ऐबक के और इल्तुतमिश के। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही होगा। अगला क्वेश्चन है, तराइन की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में निम्नलिखित में से किन किन के बीच हुआ था? ध्यान दीजिएगा, तराइन के कुल दो युद्ध हुए थे। तराइन का जो युद्ध हुआ था यह कुल दो हुआ था। प्रथम जो फर्स्ट युद्ध हुआ था यह हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, और इसमें जो युद्ध हुआ था एक तरफ था मोहम्मद गोरी और दूसरे तरफ थे पृथ्वीराज चौहान। कौन है? पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान कौन थे? तो ये पृथ्वीराज चौहान तृतीय थे, है ना। तो प्रथम जो तराइन का युद्ध हुआ है ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य, इसमें गौरी की होती है पराजय, इसमें गौरी की पराजय होता है। और सेकंड जो हुआ है तराइन का युद्ध है वह हुआ था ग्यारह सौ बयानवे ईस्वी में, पुनः वही दोनों थे, मोहम्मद गोरी है और कौन है? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय, पृथ्वीराज चौहान तृतीय। इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की हार होती है, यानी एक युद्ध पृथ्वीराज चौहान जीतते हैं प्रथम युद्ध तराइन का, और सेकंड में पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं। क्वेश्चन क्या आया है, तराइन की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके किसके बीच हुआ था? इसमें ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सही होगा। अगला क्वेश्चन है, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? इसमें ऑप्शन है इल्तुतमिश, दूसरा है कुतुबुद्दीन ऐबक, तीसरा है नासिरुद्दीन और चौथा है बलबन। ठीक, इसमें इल्तुतमिश की बेटी रजिया सुल्तान थी। इल्तुतमिश का समय कितना था? इसका समय था 1210 से लेके और ये समय था 1236 ईस्वी तक। 1236 ईस्वी में इल्तुतमिश के बाद उसकी पुत्री रजिया सुल्तान, रजिया सुल्तान भारत की प्रथम या कह सकते हैं दिल्ली सल्तनत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका थी और इसका जो समय था यह था 1236 से लेके 1240 ईस्वी का। रजिया सुल्तान भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका थी। ठीक, तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है किसके शासनकाल में अधिक मंगोल आक्रमण हुए थे? इसमें ऑप्शन है बलबन, दूसरा है अलाउद्दीन खिलजी, तीसरा है मोहम्मद बिन तुगलक और चौथा है फिरोज शाह तुगलक। ठीक, तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अलाउद्दीन खिलजी के समय में मंगोलों का सबसे अधिक आक्रमण हुआ था। अलाउद्दीन खिलजी का समय कितना था? तो इसका जो समय था यह था बारह सौ बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह ईस्वी तक। और अलाउद्दीन खिलजी ने मंगोलों के सामना करने के लिए एक नीति अपनाया अपनाया था, जिसको कहा गया था रक्त एवं तलवार की नीति। रक्त एवं तलवार की नीति, रक्त एवं तलवार की नीति। ध्यान दीजिएगा, एक अन्य नीति थी इसी तरह से और वो अपनाया था जिसका नाम था बलबन। बलबन ने अपनाया था और उस नीति का नाम था रक्त एवं लोहे की नीति। रक्त एवं लोहे की नीति। रक्त एवं लोहे की नीति अगर पूछे किसने अपनाया था तो ऑप्शन हो जाएगा बलबन। लेकिन अगर क्वेश्चन आए रक्त एवं तलवार की नीति किसने अपनाया था तो ऑप्शन होगा अलाउद्दीन खिलजी। और ये रक्त एवं तलवार की नीति किस के लिए अपनाया गया था तो मंगोलों से लड़ने के लिए रक्त एवं तलवार की नीति अपनाया गया था। और इसी अलाउद्दीन खिलजी ने ही मंगोलों के आक्रमण से बचने के लिए नए नए दुर्गों का निर्माण करवाया था और तमाम जो पुराने दुर्ग थे उसकी मरम्मत का कार्य करवाया था। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी सही होगा, अलाउद्दीन खिलजी। अगला क्वेश्चन है, तराइन के द्वितीय युद्ध में किसने किसको पराजित किया था? तो आपको अभी बताया गया तराइन का जो द्वितीय युद्ध हुआ था वह हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में और यह युद्ध लड़ा गया था गौरी और किसके मध्य? पृथ्वीराज चौहान के मध्य। पृथ्वीराज चौहान तृतीय के मध्य। और इस युद्ध में गौरी ने पराजित किया था पृथ्वीराज चौहान को। तो पराजित कौन हुए हैं? पृथ्वीराज चौहान पराजित हुए हैं। और इसमें यही क्वेश्चन आया है, तराइन के द्वितीय युद्ध में किसने किसको पराजित किया था? तो पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को पराजित किया था, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। महमूद गजनवी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया था, ये भी गलत है। पृथ्वीराज ने महमूद गजनवी को पराजित किया था, ये क्या होगा, ये भी गलत होगा। और चौथा ऑप्शन है मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को पराजित किया था, यही ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, सही होगा, क्योंकि मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान तृतीय को हराया था इस तराइन के द्वितीय युद्ध में। ठीक, इसको हम लोग देखते हैं। सन तेरह सौ उनतीस ईस्वी से तेरह सौ तीस ईस्वी के बीच किसने तांबे के सिक्के के रूप में प्रमाण स्वरूप सांकेतिक मुद्रा प्रचलित किया था? सांकेतिक मुद्रा है ना, इसमें ऑप्शन है अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक और चौथा ऑप्शन है फिरोज शाह तुगलक। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी सही होगा। सबसे पहले सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन भारत में शुरू किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। क्यों? चूंकि उस समय पूरे विश्व में चांदी के चांदी की कमी हो गई थी, तो उस कमी से निपटने के लिए इसने सांकेतिक मुद्रा चालू किया था, जो एक प्रकार से असफल सिद्ध हुआ था। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन है पहला बहलोल लोदी, दूसरा है इब्राहिम लोदी, तीसरा है दौलत खान लोदी, चौथा सिकंदर लोदी। ठीक, तो इस क्वेश्चन को देखने से पहले हम लोग देख लेते हैं दिल्ली सल्तनत के बारे में। दिल्ली सल्तनत के बारे में तो दिल्ली सल्तनत पर कुल पांच वंशों ने शासन किया है। सबसे पहला है गुलाम वंश। सबसे पहला जो वंश है गुलाम वंश है। गुलाम वंश का समय था 1206 से लेकर 1290 ईस्वी तक। इसके बाद इस वंश का खत्मा खात्मा हुआ और आ गया खिलजी वंश। खिलजी वंश का जो समय था यह था 1290 ईस्वी से लेकर 1320 ईस्वी तक। और खिलजी वंश के अंत के बाद आ गया तुगलक वंश। तुगलक वंश आ गया। तुगलक वंश का जो समय था वह था 1320 ईस्वी से लेकर 1414 ईस्वी तक। ठीक, तुगलक वंश के समाप्त होने के बाद आ गया सैयद वंश। सैयद वंश, सैयद वंश का जो समय था अच्छा 1414 ईस्वी से लेके चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक। और सैयद वंश के अंत होने के बाद आ गया अलग से वंश जिसको कहा गया लोदी वंश। लोदी वंश, और लोदी वंश का जो समय था यह था चौदह सौ इक्यावन ईस्वी से लेके पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक। और लोदी वंश का संस्थापक था बहलोल लोदी। कौन था? बहलोल लोदी। और बहलोल लोदी का जो समय था यह था चौदह सौ इक्यावन ईस्वी से लेकर चौदह सौ नवासी ईस्वी तक, नवासी ईस्वी तक। ठीक, इसके बाद लोदी वंश का अगला शासक बना जिसका नाम था सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी। और सिकंदर लोदी का जो समय था चौदह सौ नवासी ईस्वी से लेकर यह था पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी तक। और सिकंदर लोदी की मृत्यु के बाद आ गया अंतिम शासक जिसका नाम था इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी। और इब्राहिम लोदी का समय था पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी से लेके पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक। तो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में ही लोदी वंश के अंतिम शासक इब्राहिम लोदी को पराजित कर बाबर ने दिल्ली सल्तनत की समाप्ति करके और एक नवीन वंश की नींव डाली जिसको कहा गया मुगल वंश। तो मुगल वंश का संस्थापक कौन था? वह था बाबर। और दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? तो वह था इब्राहिम लोदी। और यही लोदी वंश का अंतिम शासक था। ठीक, तो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया? लोदी वंश का अंतिम शासक कौन है? तो वह है Ibrahim Lodi. Option number B सही होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका दिल्ली सल्तनत पर राज करने वाली प्रथम महिला शासिका कौन थी? तो अभी आपको बताया गया रजिया सुल्तान थी। इसका समय था तेरह बारह सौ बारह सौ छत्तीस से लेकर बारह सौ चालीस ईस्वी तक और यह इल्तुतमिश की पुत्री थी। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत के प्रथम सुल्तान कौन थे जिन्होंने दक्षिणी भारत को पराजित करने का प्रयास किया? इसमें ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक, नासिरुद्दीन खुसरो शाह, अलाउद्दीन खिलजी और है जलालुद्दीन फिरोज शाह। ठीक, तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी सही है। अलाउद्दीन खिलजी पहला शासक था जिसने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया था। कब किया था? तो गुलाम वंश के अंत के बाद बारह सौ नब्बे ईस्वी में जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन नाम क्या है? जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी द्वारा गुलाम वंश के अंतिम शासक जिसका नाम था क्यूमर्स, क्यूमर्स की हत्या कर कर खिलजी वंश की नींव डाली गई, खिलजी वंश की स्थापना की गई। और इसी जलालुद्दीन खिलजी का भतीजा, भतीजा एवं दामाद, भतीजा एवं दामाद था कौन? तो अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी। और जलालुद्दीन खिलजी ने अलाउद्दीन खिलजी को ही आदेश दिया था सबसे पहली बार दक्षिण भारत पर आक्रमण करने के लिए। और बारह सौ छियानवे ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने देवगिरी के शासक, देवगिरी के शासक जिसका नाम था रामचंद्र देव, रामचंद्र देव पर आक्रमण किया था। और यह देवगिरी के शासक रामचंद्र देव था जो पहली बार किसी दिल्ली सल्तनत के सुल्तान के द्वारा पराजित हुआ था। और यही कौन है? तो प्रथम दक्षिण भारत का पराजित होने वाला शासक था। कौन? रामचंद्र देव। और किसने पराजित किया है? तो अलाउद्दीन खिलजी ने पराजित किया है। इसमें क्वेश्चन क्या बनाया है? दिल्ली के प्रथम सुल्तान कौन थे जिन्होंने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया? तो कौन सुल्तान था? बेशक अलाउद्दीन खिलजी ने ही आक्रमण किया है राजा रामचंद्र देव पर, अलाउद्दीन खिलजी ने ही पराजित किया है, लेकिन वो उस समय सुल्तान कौन था? तो जलालुद्दीन खिलजी था। इसका मतलब इस क्वेश्चन के अनुसार हो जाएगा ऑप्शन, अगर आपका जलालुद्दीन खिलजी नहीं है तो अलाउद्दीन खिलजी को लगा सकते हैं, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? ठीक, ऑप्शन है मोरक्को, फारस, तुर्की, मध्य एशिया। इसमें ध्यान दीजिएगा, मोरक्को का निवासी था इब्न बतूता, है ना, मोरक्को का निवासी था इब्न बतूता, बतूता मोरक्को का निवासी था। और यह 1333 ईस्वी में मुहम्मद बिन तुगलक, मुहम्मद बिन तुगलक के समय में भारत आया था और इसी ने पुस्तक लिखा था रेहला। ठीक, अगर क्वेश्चन आए रेहला पुस्तक का लेखक कौन है तो इब्न बतूता है। किसके समय में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में, समय था 1333 ईस्वी। ठीक, इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही होगा। क्वेश्चन है, भारत पर प्रथम तुर्क आक्रमण करने वाला कौन था? ऑप्शन है मोहम्मद गजनवी, दूसरा है मोहम्मद गौरी, तीसरा है चंगेज खां, चौथा है तैमूर लंग। तो ये दोनों तो होंगे ही नहीं, लेकिन इनमें इन दोनों में कोई एक हो सकता, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी में। तो अगर देखें सबसे पहली बार जो भारत पर तुर्क आक्रमण हुआ था वह हुआ था गजनी वंश के शासकों के द्वारा। और कौन सा शासक सबसे पहले किया था? तो वह था सुबुक्तगिन। नाम क्या था? सुबुक्तगिन ने किया था और उस समय था 986 ईस्वी का। किस शासक पर किया था? तो वह था पाकिस्तान अफगानिस्तान का शासक जिसका नाम था जयपाल, जयपाल पर किया था। और यही भारत पर प्रथम आक्रमण किसी तुर्क का था। तो इसमें पहला क्या दिया है? महमूद गजनवी। ठीक, इसके पिता ने जयपाल पर आक्रमण किया था और इसने भी, भी महमूद गजनवी ने भी भारत पर गौर वंश के पहले आक्रमण किया था। तो महमूद गजनवी ने, ने किस पर आक्रमण किया था? सबसे पहला आक्रमण इसने 1001 ईस्वी में भारत पर किया था, इसी जयपाल पर, जयपाल पर ही किया था। कौन? महमूद गजनवी, जो सुबुक्तगिन का पुत्र था। इसका मतलब पिता ने भी जयपाल को हराया है, पुत्र ने भी जयपाल को हराया है। तो इस बेइज्जती के कारण जयपाल क्या करता है? आत्महत्या कर लेता है।
आत्महत्या, क्योंकि पिता ने भी इसको मारा और बेटे ने भी इसको मारा, इसने कर लिया था आत्महत्या, है ना। तो इस क्वेश्चन के अनुसार अगर सुबुक्तगिन नहीं है तो दूसरा आक्रमण हुआ है भारत पे महमूद गजनवी के द्वारा। गौर वंश बाद में आए हैं, गौर वंश के शासक या आक्रमणकारी, तो सबसे पहला हो जाएगा Mahmud Ghaznavi, option number A सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अपने को बुताकिंसन या मूर्ति भंजक कहता था? इसमें ऑप्शन है महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी, कुतुबुद्दीन ऐबक, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही है, महमूद गजनवी। कौन है? तो वह है महमूद गजनवी। महमूद गजनवी अपने आप को बुताकिंसन, बुता किंसन, बुताकिंसन का मतलब होता मूर्ति भंजक, मूर्ति भंजक। मूर्ति भंजक किसे कहा जाता है? तो मूर्तियों को तोड़ने वाले को। चूंकि जब महमूद गजनवी आक्रमण करने आता था, मंदिरों को लूटते समय यह मूर्तियों को भी तोड़ देता था। अन्य जो उपाधि इसने धारण किया था वह थी गाजी, गाजी की उपाधि थी। अन्य उपाधि थी सुल्तान, सुल्तान की भी उपाधि इसी ने धारण किया था। और दो अन्य उपाधियां और धारण किया था। एक उपाधि का नाम है यमीन उद्दौला, यमीन, यमीन उद दौला, और दूसरा है अमीन, अमीन उल मिल्लत, अमीन उल मिल्लत। तो इसने कुल पांच उपाधियां धारण की थी। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है, महमूद गजनवी ने कौन सी उपाधि धारण किया था? इसमें देखिए पहला दिया है अमीन उद दौला, जिसका अर्थ होता है साम्राज्य का दक्षिणा दाहिना हाथ, और बी है अमीन उल मिल्लत, जिसका अर्थ होता है मुसलमानों का संरक्षक। अभी आपको बताया गया कि इसने दो उपाधियां धारण की थी, यमीन उद दौला, अमीन उल मिल्लत, और इसमें ऑप्शन नंबर सी दिया है ए और बी, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दोनों, ए और बी दोनों, है ना। अगला क्वेश्चन है, हिंदू शाही राज्य की राजधानी थी। हिंदू शाही राज्य की राजधानी थी उद्भांडपुर, जिसको बहिंद कहा जाता है। बी है कलिंजर, तीसरा अजमेर है, और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो आपको भी पिछले क्वेश्चन में बताया गया हिंदू शासी जो शासक था उसका नाम था जयपाल, जयपाल था, और जयपाल की जो राजधानी थी वह थी बहिंद या उद्भांडपुर। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, महमूद गजनवी का भारत में अंतिम आक्रमण किसके विरुद्ध हुआ था? तोमर, प्रतिहार, सोलंकी, जाट। इसके पहले क्वेश्चन में आपको बताया गया है अंतिम जो आक्रमण था महमूद गजनवी का यह हुआ था 1027 ईस्वी में, और यही इसका सत्रहवां आक्रमण था, और यह हुआ था सिंध और कच्छ के जाट और खोखरो जनजातियों पर, जाट एवं खोखरो, खोखरो जनजाति पर हुआ था। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदूशाही राज्य कौन सा शासक तुर्कों से बार बार पराजित होने के कारण गलानिवश आत्मदाह कर लिया था? ठीक, ऑप्शन है जयपाल, आनंदपाल, त्रिलोचनपाल, भीमपाल। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आनंदपाल। इसके पहले ही आपको बताया गया कि गजनवी वंश, गजनी वंश के दो शासकों ने इस पर आक्रमण करके इसको पराजित किया था। पहला तो था सुबुक्तगिन, पहला कौन था? सुबुक्तगिन था, और सुबुक्तगिन ने नौ सौ छियासी ईस्वी में इसको पराजित किया था। और सुबुक्तगिन का पुत्र था जिसका नाम था महमूद गजनवी। नाम क्या था? महमूद गजनवी। और महमूद गजनवी ने इसको पराजित किया है एक हजार एक ईस्वी में, है ना। तो दोनों से पराजित हुआ है, इसीलिए इसने आत्महत्या कर लिया था। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, महमूद गजनी किस वंश का शासक था? यामिनी, गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश। तो जो महमूद गजनवी था वह यामिनी वंश का शासक था, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, गजनबी, महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाले इतिहासकारों में कौन शामिल नहीं था? इसमें सबसे पहला ऑप्शन है शाहनामा के लेखक फिरदौसी, दूसरा है बी किताब उल हिंद के लेखक अलबरूनी, तीसरा है सी तारीख यामिनी के लेखक उतबी, और डी है तारीख सुबुक्तगिन के लेखक बैहाकी। दोस्तों इसमें सब क्वेश्चन सही है, इसका मतलब इसमें कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं जो नहीं आए थे, सब के सब थे। महमूद गजनवी के दरबारी जो इतिहासकार हैं सब के सब थे। लेकिन अगर स्पेशली इतिहासकार की बात किया जाए तब भी क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि शाहनामा का जो लेखक फिरदौसी था, यह कह सकते हैं तो कवि था, यह कवि था और इसे पूर्व का होमर कहा जाता। शाहनामा के लेखक फिरदौसी को पूर्व का होमर कहा जाता है। और शाहनामा को क्या पुस्तक का नाम है? शाहनामा। शाहनामा को कहा जाता अफगानिस्तान का महाभारत, अफगानिस्तान का महाभारत। तो ये भी सही है, फिरदौसी ने ही लिखा था और ये दरबारी कवि था। ठीक, बी ऑप्शन दिया किताब उल हिंद के लेखक अलबरूनी, अलबरूनी भी इसी महमूद गजनवी के साथ आया था, तो यह भी अलबरूनी ने पुस्तक लिखा था किताब उल हिंद, और एक अन्य पुस्तक थी जिसका नाम था तारीख ए हिंद। तारीख ए हिंद की पुस्तक का लेखक भी अलबरूनी भी है, ये भी सही है। एक है तारीख ए यामिनी, है ना, तारीख ए यामिनी। तारीख ए यामिनी का लेखक कौन था? तो उतबी था। और उतबी था क्या? तो यह इतिहासकार था, इतिहासकार था, यह इतिहासकार था। और इसकी एक अन्य पुस्तक भी थी जिसको कहा गया था किताब उल यामिनी। इसका पुस्तक का क्या नाम था? किताब उल यामिनी। तो दो पुस्तक इसने भी लिखा था, एक का नाम था तारीख यामिनी, दूसरे का नाम था किताब उल यामिनी, और ये दोनों पुस्तक कुतुबी ने ही लिखा था, मोहम्मद गजनवी का दरबारी इतिहासकार था। और चौथा क्वेश्चन है तारीख सुबुक्तगिन का लेखक बैहाकी, तो ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं है जो इसका आंसर बता सके। अच्छा, अगर इसमें केवल स्पेशली दिया होता कि मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आने वाले इतिहासकारों में कौन शामिल था, तो इतिहासकार अभी आपको बताया गया ये कौन है, तो उतबी था। तो इस क्वेश्चन के अनुसार तो सी होता, लेकिन इसमें पूछा क्या है, कौन शामिल नहीं है, तो इसमें तो तीन तीन नहीं शामिल है। क्यों? चूंकि इतिहासकार ये फिरदौसी कवि है, इतिहासकार नहीं है, है ना। बैहाकी क्या है, तो बैहाकी एक प्रकार से कह सकते हैं तो यह लेखक है, बैहाकी भी क्या है, तो लेखक है। इसका मतलब ये भी नहीं सही है, इसका ए, इस क्वेश्चन का आंसर इसमें नहीं है। ठीक, अगला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, भारत में मुस्लिम राज का संस्थापक किसे माना जाता है? बाबर को, अकबर को। तो ये दोनों के दोनों जो बाबर हैं ये किस वंश के हैं, तो यह हैं मुगल वंश के हैं। और अगर हम बात करें मोहम्मद गौरी को, तो यह जो है क्वेश्चन क्या है, भारत में मुस्लिम राज का संस्थापक, तो मोहम्मद गौरी ने ही सबसे पहले इन सभी में आक्रमण किया था भारत में, तो इसलिए आप कह सकते हैं भारत में मुस्लिम राज्य का संस्थापक कौन था, तो उसको हम कहेंगे वो था मोहम्मद गौरी, है ना। क्योंकि मोहम्मद गौरी ने ही सबसे पहले भारत को, भारत के तमाम हिस्सों को जीता था और इसने साम्राज्य को बढ़ाने के लिए क्या करता था, ये आक्रमण करता था। ठीक, तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, किसने इक्तेदारी की प्रथा की शुरुआत किया था? फिरोज तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, इल्तुतमिश और लास्ट में है गयासुद्दीन तुगलक। तो इक्तेदारी प्रथा की शुरुआत किया था इल्तुतमिश ने। ठीक, अगला क्वेश्चन है, लाख बख्श के नाम से जाना जाने वाला शासक था। ठीक, तो इसमें ऑप्शन दिया है बाबर, अकबर, कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश। क्वेश्चन क्या है, लाख बख्श के नाम से जाने जाने वाला शासक था, तो यह है कुतुबुद्दीन ऐबक, है ना। अन्य क्या उपाधि मिला था, तो सबसे पहला आपको क्या बताया गया, लाख बख्श। लाख बख्श, लाख बख्श का अर्थ होता है लाखों का दान करने वाला, लाखों का दान करने वाला को कहते हैं लाख बख्श। और एक था पील बख्श। पील बख्श किसे कहा गया, तो इसी कुतुबुद्दीन ऐबक को पील बख्श कहा गया, हाथियों को दान करने वाला, हाथियों को दान करने वाले को कहा गया पील बख्श। और क्या था, तो इसी को कहा गया हातिम ताई, हातिम ताई, हातिम ताई किसे कहा गया? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को। और एक अन्य उपाधि थी, क्या थी? तो वह था कुरान खां। कुरान खां, कुरान खां भी इसी को उपाधि दिया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक को। तो इसके पास चार उपाधियां थी। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो गुलाम वंश के संस्थापक की बात करें तो इसमें ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, कैकुबाद और आराम शाह। तो इस क्वेश्चन के अनुसार हो जाएगा ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक। क्यों? चूंकि कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का पहला शासक था। कितना समय था इसका? तो 1206 ईस्वी से लेके 1210 ईस्वी तक गुलाम वंश का प्रथम शासक रहा कुतुबुद्दीन ऐबक। और ये किसका गुलाम था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम था गोरी का, मोहम्मद गौरी का गुलाम था। ठीक, तो गोरी का गुलाम कौन है? ऐबक। ठीक, ऐबक का गुलाम कौन था? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ऐबक का गुलाम था। ध्यान दीजिएगा, अगर क्वेश्चन पूछे गुलाम वंश का संस्थापक कौन था तो कुतुबुद्दीन ऐबक हम लगाएंगे, लेकिन अगर क्वेश्चन पूछे गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था तो हम कहेंगे इल्तुतमिश। लेकिन इसमें पूछा क्या है? गुलाम वंश का संस्थापक, तो वह हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक, पहला शासक था। अच्छा, अब ध्यान दीजिए, गौरी का गुलाम ऐबक है और ऐबक का गुलाम इल्तुतमिश है। अगर इसमें क्वेश्चन बने कि किसे गुलामों का गुलाम कहा जाता है तो इल्तुतमिश को, इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता है, गुलामों का गुलाम कहा जाता है इल्तुतमिश को। इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है, कुतुब मीनार के निर्माण कार्य को किसने पूरा करवाया था? इसमें ऑप्शन है रजिया सुल्तान, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश और बलबन। ठीक, तो इसके क्वेश्चन के अनुसार हो जाएगा सी। सी नंबर क्या है? इल्तुतमिश। क्यों? क्योंकि कुतुब मीनार के निर्माण कार्य का शुरुआत तो करवाया था ऐबक ने, लेकिन फर्स्ट मंजिला तैयार था, सेकंड मंजिला जब बन रहा था तो कुतुबुद्दीन ऐबक की हो गई मृत्यु। अब जो सेकंड मंजिला है, जो थर्ड मंजिला है, जो फोर्थ मंजिला है, इसका निर्माण करवाया था इल्तुतमिश ने। तो पूरा किसने करवाया है? इल्तुतमिश ने। लेकिन आगे चलकर उसी पर बिजली गिर जाने से चौथा मंजिला हो गया था नष्ट। तो चौथा मंजिला नष्ट होने की वजह से फिरोज शाह तुगलक चौथे मंजिले का मरम्मत करवाया था और साथ ही साथ पांचवा मंजिला, पांचवें मंजिला का भी निर्माण करा दिया कौन? फिरोज शाह तुगलक। तो तीन लोगों ने अभी तक काम किया था किसमें? कुतुब मीनार पर। शुरुआत किसने करवाया है? तो शुरुआत करवाया है कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन पूरा किसने करवाया? तो इल्तुतमिश ने पूरा करवाया। इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी सही होगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।